नमस्ते दोस्तों, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम daily current affairs series से सत्ताईस जनवरी दो हज़ार चौबीस के current affairs को स्टडी करेंगे, जिसके सोर्स होंगे P I B, the Hindus, the Indian Express etcetera etcetera. उसी के साथ साथ ये जो current affairs होंगे ये आपके upsc के लिए, state P S C, S S C, banking, defence, railway, आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम दो आपको ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगे। अगर आप इस वीडियो लेक्चर का पीडीएफ चाहते हो, करंट अफेयर की डेली पीडीएफ चाहते हो, तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक रखी हुई है, उसको आप ज्वाइन कीजिए, आपको daily current affairs के पीडीएफ भी मिलते रहेंगे। अगर आप एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करना चाहते हो तो इस लेक्चर के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि हम एंड में जितने भी current affairs पढ़ेंगे उसके ऊपर एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो चलिए आज के वीडियो लेक्चर की शुरुआत करें। सो, सबसे पहला जो करंट अफेयर देखने मिल रहा है वो है भारत रत्न को लेके, और इसका सिलेबस आता है इंपॉर्टेंट अवार्ड्स में। तो अभी रिसेंट अनाउंसमेंट हुए हैं जिसमें फॉर्मर बिहार के सीएम जो थे कर्पूरी ठाकुर, उनको भारत रत्न दिया गया है पोस्टमसली, यानी उनकी डेथ हो चुकी है, बट डेथ के बाद उनको ये अवार्ड दे दिया गया है। बैकग्राउंड की अगर बात करें इस करंट अफेयर के, तो कर्पूरी ठाकुर जी जो है उन्होंने अपना डेब्यू किया था एज अ लेजिस्लेटर, वो पहली बार इलेक्शन नाइनटीन फिफ्टी टू में जीते थे। उसी के साथ साथ वो हम कहेंगे असेंबली लास्ट असेंबली इलेक्शन उन्होंने नाइनटीन एटी फाइव में भी जीता था। तो हम कहेंगे इनकी ये बहुत बड़ी जर्नी रही है जो कर्पूरी जी है उनकी। उसी के साथ साथ उन्हें रिमेंबर उन्हें याद किया जाता है voice of the oppressed and downtrodden के लिए, यानी जो भी लोग जो है समाज के बहुत जो जो बहुत सारी चीज़ें फेस कर रहे थे समाज में, उन सब के लिए उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई। उसके लिए ठाकुर जो है वो बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। वो सीएम थे बिहार के दिसंबर नाइनटीन सेवेंटी से नाइनटीन सेवेंटी वन जून तक, और उसी के बाद वो दिसंबर नाइनटीन सेवेंटी सेवन से अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी नाइन में भी वो सीएम रहे हैं। उनको जननायक भी कहा जाता है। वो ओबीसी और ईबीसी यानी हम कहेंगे अदर बैकवर्ड क्लासेस और हम कहेंगे इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस जो होते हैं उनके रिजर्वेशन के लिए उन्होंने काफ़ी बड़ी हम कहेंगे स्ट्रगल किया है, काफ़ी बड़ी फाइट दी है आ, हमारे देश में। उसी के साथ साथ as a C M nineteen seventy eight में कर्पूरी ठाकुर जो जी जो थे उन्होंने एक रिजर्वेशन रिजाइम भी चलाया था। हम कहेंगे कि भारतीय जनसंघ जो है उनके उनके रेजिस्टेंस के बावजूद, यानी उनके मना करने के भी बावजूद उन्होंने काफ़ी एक बड़ा योगदान दिया है। एक मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट जो है of then Janata party government ये रहा है। तो चलिए भारत रत्न क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। भारत रत्न जो है ये एक हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो कि देश के नागरिकों को दिया जाता है। ये हाईएस्ट अवार्ड है। ये अवार्ड जो होता है वो आपके एक्सेप्शनल सर्विस के लिए, आपने जो भी अच्छी सर्विस दी है, हाईएस्ट ऑर्डर आपने जो भी परफॉर्मेंस आपका दिया है, या फिर आपने ह्यूमन एंडेवर के फील्ड में, या फिर हम कहेंगे ह्यूमन जो भी डेवलपमेंट है या फिर ह्यूमन राइट्स हो गए या कोई भी इंसानों से रिलेटेड जो भी चीज़ है, इंसानियत के लिए आपने कोई काम किया अपने ज़िंदगी में, तो आपको ये अवार्ड दिए जाते हैं। इसका रिकमेंड कौन करता है कि किन लोगों को भारत रत्न मिलेगा? इसके रिकमेंडेशन जो होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, और इसमें कोई फॉर्मल रिकमेंडेशन नेसेसरी नहीं है भारत रत्न के लिए। और आपको ये भी बता दूं कि भारत रत्न अवार्ड्स कितने दिए जाएंगे उसके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शंस है। हर साल तीन से ज़्यादा भारत रत्न अवार्ड नहीं दिए जा सकते हैं। उसी के अलावा जो भी लोग रहेंगे भारत रत्न जिन्हें मिलेगा उनके एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है जिस पे साइन करते प्रेसिडेंट खुद, और एक मेडलियन भी आपको दिया जाता है। अवार्ड जो होता है इसमें कोई मॉनेटरी ग्रांट नहीं होती है, कुछ पैसे नहीं दिए जाएंगे। आर्टिकल अठारह की अगर बात करें कॉन्स्टिट्यूशन में तो ये कहा है कि आप अवार्ड जो आपको मिला है यानी भारत रत्न को आप अपने नाम के पहले या नाम के बाद यूज नहीं कर सकते हैं। अगर आप ऐसा गलत फायदा इसका उठाओगे तो ये अवार्ड भी आपसे छीन लिया जा सकता है, तो आप इसका गलत इस्तेमाल नहीं कर सकते। डॉक्टर एस राधाकृष्णन कहिए या सी गो राजगोपालाचारी कहिए, सी वी रमन कहिए, इन सब ये तीनों जो है ये फर्स्ट रिसिपेंट्स है भारत रत्न के। इनको नाइनटीन फिफ्टी फोर में भारत रत्न दिया गया था, तो ये पहले रिसिपेंट रहे जिनको भारत रत्न मिला है। और यहाँ पे आपको ये बता दूं कि भारत रत्न को लेके हमारे जो भी एक्ट है या जो भी चीज़ है उसमें कोई भी रिटर्न प्रोविजन नहीं है कि भारत रत्न जो होता है वो सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को दिया जा सकता है। तो भारत रत्न इंडिया के बाहर के लोगों को भी दिया जा सकता है। कि अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे भारत रत्न की बात करें तो भारत रत्न जो है एक न्यूट्रलाइज सिटीजन, इंडियन सिटीजन, जो इंडियन सिटीजन भी कही जाती है, बट इनके पास काफ़ी देशों की सिटीजनशिप थी। ये एक अलग कंट्री की थी जिनका नाम था मदर टेरेसा, उन्हें भी नाइनटीन एटी में दिया गया था। और दो नॉन इंडियंस को भी दिया गया है, एक है खान अब्दुल गफ्फार खान जिनको नाइनटीन एटी सेवन में दिया गया था, और नेल्सन मंडेला जो है उनको नाइनटीन नाइंटी में ये अवार्ड दिया गया था। आपको एक गांधी मंडेला अवार्ड है, ये भी आपको पढ़ना, इसी से कनेक्ट होता है ये करंट अफेयर से। इसका जो सोर्स था करंट अफेयर का ये था the Indian express, जिसमें हमने भारत रत्न अवार्ड्स की बात करी जो कि जो कर्पूरी ठाकुर जी जो है उनको दिया गया है। चलिए अब दूसरे न्यूज़ की बात करें। दूसरी जो न्यूज़ है वो है सॉवरेन ए आई को लेके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की न्यूज़ है, तो ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ जाता है। इंडिया अभी अपना रिसेंटली एक सॉवरेन ए आई बना रहा है, यानी हम कहेंगे सॉवरेन ए आई, यानी हम कहेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खुद का बना रहा है इंडिया। इंडिया जो हो रहा है वो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके खुद के गवर्नेंस को अच्छा करने के लिए, डेवलप करने के लिए एक सॉल्यूशन मिले मास स्केल पे, यानी सब लोगों को कि एक अच्छा गवर्नेंस प्रोवाइड हो, इसके लिए खुद का ए आई बना रहा है। सॉवरेन ए आई होता क्या है ये हम सबसे पहले देखते हैं। आपको सॉवरेनिटी जो है ए आई में, इसका मतलब होता है एक नेशन की कैपेबिलिटी, वो खुद अपने जो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको कंट्रोल करेगा। अथॉरिटी जो होती है ए आई की, टेक्नोलॉजी की ऊपर, वो भी उसी देश की होगी, कोई बाहर का देश इसे कंट्रोल नहीं करेगा without any other nations interference, या फिर हम कहेंगे कि विदाउट किसी देश के ऊपर डिपेंड रहते हुए हम अपना खुद का ए आई डेवलप करेंगे। दूसरी बात जो है, सॉवरेन ए आई जो होता है ये एक नेशन का एक डिज़ायर बताता है, नेशन कितने अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकता है अपने इंटरेस्ट को, या फिर हम कहेंगे एथिकल किस तरह से हम ए आई को बना सकते हैं, नैतिकता के साथ कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसका यूज़ या फिर प्रमोशन कैसा हो सकता है नेशनल सिक्योरिटी को लेके, या फिर इकोनॉमिक जो भी ग्रोथ है उसको भी हम बढ़ा सकते हैं, या फिर जो भी हम इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो भी हमें बिल्डिंग्स बनानी है, जो भी रास्ते बनाने हैं, ब्रिजेस बनाने हैं, उसमें भी हम इसकी हेल्प कर सकते हैं, उसमें भी हम इसे अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट जो होती है वो अपनी पॉलिसी बनाने के लिए भी इसे यूज़ कर सकती है, लॉज बनाने के लिए, रेगुलेशन बनाने के लिए भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ किया जा सकता है, ए आई के रिसर्च को यूज़ किया जा सकता है, डेवलपमेंट को यूज़ किया जा सकता है। उसी के अलावा यहाँ पे हम इन चीज़ों को लेके एथिकल स्टैंडर्ड्स भी सेट कर सकते हैं कि नैतिकता को किस तरह से चले, मोरालिटी के साथ किस तरह से चले, एक तरह से डेटा प्राइवेसी मिले, सिक्योरिटी मिले, अकाउंटेबिलिटी मिले, यानी सबके जो डेटा है उसको भी कहीं ना कहीं प्राइवेसी प्रोवाइड हो, या फिर हमारे देश के सिक्योरिटी का या फिर जो भी जवाबदेही है कि सरकार जिम्मेदार होनी चाहिए लोगों को, ये सब चीज़ें भी ए आई के थ्रू कराई जा सकती है। नेशंस जो होता है ये अपनी स्ट्रेटेजीज बना सकता है, ए आई को ध्यान में रखते हुए अपने गोल्स को पूरा कर सकता है, डेवलपमेंट के गोल्स को, अच्छे इन्वेस्टमेंट प्लान बना सकता है जिससे हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, स्किल डेवलपमेंट करा सकता है और एथिकल गाइडलाइंस भी प्रोवाइड करा सकता है कि किस तरह से आप मॉरलिटी के साथ रह सकते हो और कॉम्पिटिटिवनेस को भी एक अच्छी तरह से बढ़ा सकता है। डेटा सॉवरेनिटी यहाँ पे रिक्वायर्ड रहेगी, यानी हम अपना डेटा खुद यूज़ करेंगे। और सोवरेन ए आई जो होता है इसमें हम ए आई की जो टेक्नोलॉजीज होती है वो यूज़ करने वाले नेशन के सिक्योरिटी के लिए, डिफेंस के लिए और सर्विलेंस के लिए, हर चीज़ों पे नज़र रखने के लिए। तो ये बहुत ज़रूरी है कि इसमें एथिकल कंसिडरेशन भी हो, इसमें कोई गलत काम ना हो, ये देखना भी इसमें बहुत ज़रूरी होगा और ये चीज़ें भी करने की कोशिश की जा रही है। इंडिया की अगर बात करें और एक सोवरेन ए आई की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो थी होती है ये हमेशा चाहती है कि अपना खुद का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम बनाया जाए और ऐसा इकोसिस्टम हो जिसमें हम कहेंगे कि हम खुद ही खुद पे डिपेंड हो, हम किसी और पे डिपेंड ना हो। जैसे कि ग्लोबल प्लेयर जैसे प्लेयर्स हो गए, गूगल या मेटा है, इन पे हमें डिपेंड नहीं रहना है, हमको अपना खुद का बनाना है। यही हमारा एक तरह से एम होगा। ऑब्जेक्टिव यही होगा कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट इससे अच्छे से हो, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छे से बने ए आई के थ्रू, ये सब यहाँ पे देखा जाएगा। हमारा फोकस जो होगा वो यही होगा कि जो एप्लीकेशन है जैसे हेल्थ केयर में इसे अप्लाई कर सके, एग्रीकल्चर में अप्लाई कर सके, गवर्नेंस हो या लैंग्वेज के ट्रांसलेशन हो या इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ों में हम ए आई को यूज़ कर सके, यही हमारा एक तरह से आ, हम कहेंगे कि एम होगा। उसी के साथ साथ इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स जो है एंड I T जो है, इन्होंने प्रपोज किया है कि इंडिया इंडिया के डेटा सेट्स जो है ये बनाए जाएंगे और हम अपना खुद का डेटा यूज़ करके national data governance framework policy यहाँ पे बनाएंगे, अपनी पॉलिसीज खुद बनाएंगे। प्लेटफॉर्म जो होता है इसका एम यही है कि जो नॉन पर्सनल और एनोनिमाइज्ड डेटा सेट्स है, यानी जो भी हमें डेटा मिल रहा है बट जो किसी का पर्सनल नहीं है और किसी का उस पर नाम नहीं है, ऐसा डेटा जो है इसके चलते ही हम डेटा कलेक्ट करके इंडियन सिटीजन से भी कलेक्ट करके, किसी का पर्सनल नहीं होगा पर वो ठीक है, पर्सनल डेटा कलेक्ट हमें नहीं करना है। इसीलिए मैंने कहा कि इसे एक तरह से हमें एक नैतिकता का रूप देना है, इसे एक एथिकल बनाना है और इसका ऑब्जेक्टिव होगा कि इसे एक्सेसिबल किया जाए ताकि लोग स्टार्टअप्स कर सके, इंडिया के रिसर्चर्स इसे काम कर सके, इस डेटा के ऊपर, इस डेटा से रिलेटेड उनके इस, उन्हें इसका नॉलेज मिले, एनवायरमेंटल एनवायरनमेंट भी एक अच्छे से बनाया जाए ए आई के लिए इंडिया में, और स्टार्टअप्स और रिसर्च भी बहुत देश में अच्छे से चले, यही हमारा एम होगा। तो इस तरह से सॉवरेन ए आई जो है ये न्यूज़ में रहा है, उसका जो सोर्स था वो था the Indian express. अगले current affairs के चल तरफ चलते हैं तो अगला current affair हमें देखने मिल रहा है about purple revolution. Purple revolution की अगर बात करें तो इकोनॉमी और एग्रीकल्चर में ये जाता है। रिसेंटली जो सी एस I R जो है, सो जो सी एस I R है उसका फुल फॉर्म है Council of Scientific and Industrial Research. इसके रिपब्लिक डे पे हम कहेंगे कि कुछ हाईलाइट किया है पर्पल रिवॉल्यूशन को एक लेवेंडर के कल्टीवेशन को लेके जम्मू कश्मीर में। तो लेवेंडर के कल्टीवेशन को लेके जो होता है उसे पर्पल रिवॉल्यूशन कहा जाता है। बैकग्राउंड यही है कि विकसित भा, विकसित भारत ऐसी इसकी थीम थी और यहाँ पे कहा गया है लैब टू मार्केट, लैब से मार्केट में किस तरह से सक्सेसफुली पहुंचा है सी एस I R के थ्रू, ये यहाँ पे बताया गया। तो लेवेंडर का अच्छा प्रोडक्शन किया जाएगा जिसे पर्पल रिवॉल्यूशन कहा जाएगा। जैसे आप जानते हैं लेवेंडर जो होता है पर्पल कलर का होता है। तो लेवेंडर कल्टीवेशन को लेके देखते हैं हमें क्या पता चलता है। तो लेवेंडर कल्टीवेशन की बात करें तो Ministry of Science and Technology जो होती है उन्होंने इनिशिएट किया है पर्पल रिवॉल्यूशन को, या फिर लेवेंडर रिवॉल्यूशन भी इसे कहा जाता है दो हज़ार सोलह से ही। Aroma Mission of the Council for Scientific and Industrial Research जो होता है इसने लीड किया है पर्पल रिवॉल्यूशन को। ऑब्जेक्टिव क्या रहा है? सबसे पहला ऑब्जेक्टिव अगर हम कहें इसका तो वो रहा है कि कल्टीवेशन जो होता है एरोमेटिक क्रॉप्स का उसे बढ़ाया जाए और ऑयल्स का भी प्रोडक्शन किया जाए, एसेंशियल ऑयल्स का यहाँ प्रोडक्शन किया जाए। अगला है जो इंडियन फार्मर्स होते हैं एंड अरोमा इंडस्ट्री होती है उन्हें ग्लोबल लीडर्स बनाया जाए, इनको पूरे वर्ल्ड में एक तरह से हम कहेंगे कि पहुंचाया जाए, यानी यहाँ पे अच्छा प्रोडक्शन होगा, अच्छे ऑयल्स बनेंगे तो पूरे वर्ल्ड तक ये पहुंच पाएंगे, अलग अलग कोने तक पहुंच पाएंगे। दूसरा है कि फार्मर्स को बेनिफिट देना, अच्छे प्रॉफिट उन्हें मिल सके, जो वेस्टलैंड थी उसका भी यूटिलाइज कर सके, जो किसी काम की ज़मीन नहीं थी उसे यूटिलाइज करके यहाँ चीज़ें बना सके, और हम कहेंगे कि इन प्रोटेक्ट ये जो क्रॉप्स है उसका प्रोटेक्शन भी अच्छे से हो जाए एक वाइल्ड और ग्रेजिंग एनिमल्स जो होता है उनसे, यानी वो एनिमल कहीं उन्हें खा ना ले, इसका भी यहाँ ख्याल रखा जाएगा। इससे एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा वुमेन फार्मर को। उसी के साथ साथ यहाँ पे गवर्नमेंट जो होती है लेवेंडर क्रॉप्स को कहीं ना कहीं प्रमोट करेगी, फार्मर्स को इंसेंटिव्स देंगी, यानी हम कुछ पैसे भी फार्मर्स को दिए जाएंगे जिसके चलते हमारे देश में ही ये क्रॉप बनेगा। हमें फॉरेनर्स फॉरेन के जो जो भी किसान है या फॉरेन का जो भी लैवेंडर के प्रोडक्शन है उस पर हमें डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। नोबल लैब जो इसके ऊपर काम कर रही है, लेबोरेटरी जो काम कर रही है अरोमा मिशन के लिए, वो है C S I R, that is Central Institution of Medicinal and Aromatic Plants, that is C MAP, C S I R C MAP जो इसका यूज कर रही है यहाँ पे है। C S I R का full C S I R का फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ और सी मैप का भी फुल फॉर्म अब हम जान चुके हैं। फार्मर्स जो होते हैं ये प्रोड्यूस करते हैं आ, कर रहे हैं लैवेंडर। पहली बार हम कहेंगे फ्री लैवेंडर सीडलिंग्स उन्हें दिया जाएगा। Those who had sown crop before were paid, जिन्होंने पे किए उसके पहले भी, जिन्होंने यहाँ पे पेमेंट होने के पहले भी जिन लोगों ने यहाँ पे क्रॉप्स लगाए हैं उन्हें भी उन्हें भी पाँच से छः पर प्लांट यहाँ पे गवर्नमेंट पे करेगी। इसका सिग्निफिकेंस यही होगा कि इंडियन फार्मर्स जो होते हैं और एरोमा इंडस्ट्री जो होती है ये कहीं ना कहीं बहुत आगे बढ़ सकती है। लैवेंडर कल्टीवेशन जो होता है इसमें अबाउट पाँच हज़ार फार्मर्स या यंग एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं इनको एम्प्लॉयमेंट मिल सकता है जी जे एंड के के जम्मू एंड कश्मीर के। उसी के अलावा यहाँ पे हम कहेंगे कि कल्टीवेशन जो होगा एरोमेटिक क्रॉप्स का वो भी प्रमोट किया जाएगा, एसेंशियल ऑयल्स भी बनाए जाएंगे जो कि एरोमा इंडस्ट्री के चलते बहुत ज़्यादा डिमांड में रहे हैं और इससे हमारे सात सौ टन एसेंशियल ऑयल्स बनाए जाएंगे, परफ्यूम्स बनाए जाएंगे, परफ्यूमरीज, कॉस्मेटिक बनाए जाएंगे, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में हेल्प होगी। तो इस तरह से हम कहेंगे कि बहुत ज़्यादा हेल्प हो सकती है पर्पल रिवॉल्यूशन को लेके। और ये आपको करंट अफेयर जो देखने मिलता है इसका सोर्स है P I B, that is Press Information Bureau. अगला जो हमें करंट अफेयर देखने मिल रहा है वो है एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क। इसका करंट अफेयर आपका जो सिलेबस है वो आपको एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में जाते हुए दिखता है। तो रिसेंट रिपोर्ट ये बता रही है कि एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क जो होता है is adopting and surviving. जितने भी फार्मिंग हो रही है, यानी हम कहेंगे उनके नेस्टिंग ग्राउंड्स जो है जहाँ पे वो रहते थे या जहाँ पे वो प्रोडक्शन करते थे उसके आसपास साउथ अफ्रीका में उनके आसपास फार्मिंग करने के बावजूद भी वो कहीं ना कहीं सर्वाइव कर रहे हैं, उन्हें ज़्यादा इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। बैकग्राउंड ये है कि because it only occurs in small part of South Africa, बहुत कम पार्ट में हो रहा है। रेगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क जो होता है ये कहीं ना कहीं इको टूरिज्म के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसकी वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है। और ये साउथ अफ्रीका की यूनिक बायोडाइवर्सिटी है, ये काफ़ी यूनिक एक स्पीसी है जो साउथ अफ्रीका में पाई जाती है। तो ये कहीं ना कहीं सर्वाइव कर रहा है तो ये अच्छी बात है, बट ये बहुत कम पार्ट में आपको देखने मिलता है, तो इसे कहीं ना कहीं अच्छे से प्रोटेक्ट करना चाहिए। एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क की अगर बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम है सेरिथ्रोलोरा ब्रेविरोस्ट्रिस। इसको अगर देखा गया तो स्मॉल पैसराइन बर्ड है बर्ड है ये। और आपको ये बता दूं कि ये जो एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क है ये सिर्फ साउथ अफ्रीका में ही पाया जाता है। और ये जो अपने नेस्ट बनाता है ये मेनली बनाता है रीनोस्टरवेल्ड फिब्नॉस पे। ये एक टाइप ऑफ वेजिटेशन है जिसमें ग्रासेस होते हैं, वाइल्ड स्प्रिंग स्प्रिंग फ्लावर्स होते हैं। क्रिटिकली एंडेंजर्ड है क्योंकि एग्रीकल्चर एक्सपांशन के कारण ये भी खत्म होते जा रहा है। आपको ये भी बता दूं कि एंडेमिक है, रेसिडेंट ब्रीडर है, यानी हम देखेंगे तो ये एंडेमिक यानी सिर्फ वही पाया जाता है। ये सिर्फ कहाँ पाया जाता है तो वेस्टर्न केप जो है साउथ अफ्रीका में सिर्फ वही पाया जाता है। और इसकी रेंज की अगर बात करें तो एंगुलस एरेबल जो फार्मलैंड है वहां पे ये पाया जाएगा। तो हम कहेंगे कि जो माउंटेन होता है जिसके ईस्ट में पाया जाता है वो है हॉटन टॉट्स हॉलैंड माउंटेन रेंज जो कि मॉसल बे के पास आता है। और यहाँ पे मैक्सिमम जो एरिया है वो है पंद्रह हज़ार square kilometre, that is five thousand eight hundred square metre यहाँ पे ये पाए जाते हैं। एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क जो होता है ये अठारह से बीस सेंटीमीटर लेंथ में होता है, यानी seven point one to seven point nine inch length होती है इसके, लॉन्ग टेल्ड एंड इसके जो लॉन्गेस्ट कर्व्ड बिल होती है एक तरह से। ये इसका जो कलर है वो स्ट्रिक्ट बफ ग्रे हेड होता है और इसका बैक भी उसी कलर का होता है, बफ ग्रे कलर का। और इसके विंग जो होते हैं ये जो क्लोज्ड विंग्स होते हैं ये ग्रे आपको देखने मिलते हैं। इसके जो भी अंडर पार्ट्स है वो क्रीम कलर के आपको देखने मिलते हैं, जो अंदर के पार्ट्स है वो, और डार्क स्ट्रीकिंग आपको ब्रेस्ट और फ्लैंक्स पे आपको देखने मिलती है। यहाँ पे आपको इस डायग्राम में जो इस जो पिक्चर है उसमें देखने मिल रहा है ये है एगुलस लॉन्ग बिल्ड लार्क, जो भी मैंने आपको इसके बारे में बताया यही है वो बर्ड। और इसका जो कंजर्वेशन स्टेटस है आई you C N में वो है नियर थ्रेटेंड। और इस करंट अफेयर का जो सोर्स था ये था डाउन टू अर्थ। तो अब हमें नेक्स्ट करंट अफेयर जो देखने मिल रहा है वो है इंडिया फ्रांस रिलेशंस को लेके, और इसका सिलेबस जाता है इंटरनेशनल रिलेशंस में। रिसेंटली जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उन्हें रिसीव उन्होंने रिसीव किया है प्रेसिडेंट ऑफ फ्रेंच रिपब्लिक को एट राष्ट्रपति भवन, राष्ट्रपति भवन में। बैकग्राउंड में अगर हम जाते हैं तो प्रेसिडेंट मैक्रॉन जो है वो राष्ट्रपति भवन में welcome किए गए हैं, और जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा है कि जो दो लीडर्स है इस दो देश के वो गेस्ट ऑफ ऑनर रहेंगे एक दूसरे के जो सक्सेसिव नेशनल डे परेड है उसमें। यानी इंडिया के इस बार के परेड में जो थे वो फ्रांस के राष्ट्रपति आए थे और उनके यहाँ पे हमारे राष्ट्रपति भी जाएंगे। तो ये एक, एक हिस्टोरिक मोमेंट है और अगर देखा गया तो सिंबल ऑफ डेप्थ है और हमारे फ्रेंडशिप के बीच में, यानी इंडिया और फ्रांस जो उनके रिलेशन जो होते हैं वो और स्ट्रांग होते हुए दिख रहे हैं, हमारी पार्टनरशिप भी बहुत स्ट्रांग होते हुए दिख रही है। इंडिया फ्रांस के रिलेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि इंडिया और फ्रांस जो इनकी काफ़ी टाइम से ये बहुत बड़े हम कहेंगे कि एक तरह से रिलेशन इनके अच्छे रहे हैं या फिर बहुत बड़े एक तरह से पार्टनर भी रहे हैं। इंडो पैसिफिक जो भी जगह यानी इंडियन ओशन की बोली या पैसिफिक ओशन की बात बोले, ये दोनों ओशन में रहने वाले जो देश है ये दोनों की पार्टनरशिप काफ़ी अच्छी देखने मिल रही है। और डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी हम दोनों के हैं जो कि नाइनटीन फोर्टी सेवन में ही बने थे। रिलेशन जो होते हैं वो स्ट्रेटेजिक लेवल पे हम कहेंगे कि अब देखिए एक स्ट्रेटेजिक लेवल पे भी इसे अच्छा रखना होगा क्योंकि हम दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत पड़ती रहेगी, चाहे वो आर्म फोर्सेस में हो, डिफेंस में कहेंगे, या फिर ट्रेड में हो, व्यापार में हो, इकोनॉमी को लेके हो। तो ये हमने और अच्छी रखी है नाइनटीन नाइंटी एट से भी।
डिफेंस की अगर बात करें तो फ्रांस जो है वो इंडिया का एक की पार्टनर है डिफेंस की अगर बात करें तो, जैसे कि सेल्फ रिलायंट डिफेंस जो होता है उसके डेवलपमेंट में हमें फ्रांस की काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलते रहती है, उनकी टेक्नोलॉजी भी हमें मिलते रहती है। इंडिया और फ्रांस जो होते हैं ये एक दूसरे के कोऑपरेशन के साथ एक दूसरे के डेवलपमेंट कर रहे हैं, दोनों मिलके काफ़ी सारी चीज़ें प्रोड्यूस करते रहते हैं और हम कहेंगे कि डिफेंस टेक्नोलॉजीज काफ़ी एडवांस की जा रही है दोनों एक दूसरे को हेल्प करते हुए। और यहाँ पे हम कहेंगे कि बेनिफिट जो होती है ऑफ थर्ड कंट्रीज ये भी आपको देखने मिलते हैं। इन दोनों के कारण तीसरे देश को भी, जो बाकी देश है उनको भी काफ़ी बेनिफिट मिलते जाते हैं। तो एक एग्रीमेंट हुआ है कि सिक्स स्कॉर्पियन सबमरीन्स जो होती है वो इंडिया में बनाई जाएगी फ्रेंच के हेल्प से। इसको साइन किया गया था दो हज़ार पाँच में। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट था एक और, जिसमें छत्तीस रफाल एयरक्राफ्ट्स भी बनाए गए थे। ये डिफेंस को लेके हमारे अच्छे रिलेशंस बता पता चलते हैं। दूसरा, अगर हम इकोनॉमिक को लेके अच्छे रिलेशंस की बात करें तो हमारे बीच में जो व्यापार चलता है, जो ट्रेड चलता है, वो over twelve billion United States के जो डॉलर है उसमें है। तो हम कहेंगे यू एस डी डॉलर में हमारे बारह मिलियन का ट्रेड हमने किया एक दूसरे के साथ दो हज़ार इक्कीस और बाईस में। फ्रांस जो है वो इलेवेंथ लार्जेस्ट फॉरेन इन्वेस्टर है इंडिया में। जो इंडिया में फॉरेन कंट्रीज इन्वेस्ट करते हैं उसमें इलेवेंथ लार्जेस्ट इन्वेस्टर जो है ये फ्रांस है। तो इकोनॉमी को लेके भी फ्रांस हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको पता चल रहा है। अगला, साइंस और टेक्नोलॉजी की बात करें तो पहली बार जो दो देश है उन्होंने एक joint vision for space cooperation दो हज़ार अठारह में ही साइन किया था, यानी दोनों मिलके स्पेस में भी एक दूसरे को कोऑपरेट करने वाले हैं। और न्यूक्लियर एनर्जी की बात करें तो इन दोनों ने ये भी कहा था कि हम दोनों मिलके जॉइंट कंस्ट्रक्शन करेंगे पूरे वर्ल्ड के लार्जेस्ट न्यूक्लियर पार्क का, जो कि जैतापुर महाराष्ट्र में होगा। एग्रीमेंट को साइन किया गया था अबाउट अ डिकेड एगो, दस साल के आसपास का टाइम यहाँ पे बीत चुका है। और हम कहेंगे कि six E P R that is European pressurised reactors बनाए गए हैं, जिसको न्यूक्लियर प्लांट रिएक्टर भी कहा जाता है, जिसकी कैपेसिटी nine point six gigawatts है। यहाँ पे काफ़ी सारे नेगोशिएशंस भी किए गए हैं Nuclear Power Corporation of India और एरेवा के बीच में, यानी हम कहेंगे फ्रांस और इंडिया के बीच में। एनवायरनमेंट को लेके भी हम एक दूसरे के साथ मिलके चलते हैं, जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो होता है इसको भी हम दोनों ने एक दूसरे के साथ मिलकर साइन किया था इंडिया और फ्रांस ने, ताकि सोलर में भी हम एक दूसरे की हेल्प कर सके। फ्रांस जो होता है उन्होंने ऑफर किए थे आठ सौ इकसठ पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर्स दो हज़ार बाईस तक हमें सोलर प्रोजेक्ट्स डेवलप करने के लिए हमारे देश में, तो उन्होंने हमारे फाइनेंशियल हेल्प की थी। तो ये भी हमारे काफ़ी अच्छे रिलेशन एनवायरनमेंट को लेके दिखते हैं। और उसी के अलावा बायलैटरल मिलिट्री एक्सरसाइजेस भी दोनों साथ में चलाते हैं, जैसे एक्सरसाइज शक्ति जो है वो आर्मी से रिलेटेड है, एक्सरसाइज वरुण जो है वो नेवी से रिलेटेड चलाई जाती है, एक्सरसाइज गरुड़ जो है वो एयरफोर्स को लेकर चलाई जाती है, और I am x twenty two करके एक और एक्सरसाइज हमने मिलिट्री एक्सरसाइज यहाँ पे चलाई थी। तो इस तरह से इंडिया और फ्रांस के रिलेशन जो है ये हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस के current affairs का पार्ट बनते हैं। और इसका जो सोर्स था वो था P I B, that is Press Information Bureau.
आगे चलते हैं तो हमें current affairs जो देखने मिल रहा है वो है इकोनॉमी से, वो है टैक्स जीडीपी रेशियो को लेके। रिसेंटली डायरेक्ट टैक्स और जीडीपी रेशियो जो है ये बढ़ गया है, फिफ्टीन ईयर हाई यहाँ पे हम देखने मिल रहे हैं। तो हम कहेंगे कि काफ़ी बढ़ा हुआ दिख रहा है जो financial year twenty twenty three है उसमें। तो हम कहेंगे कि ये हुआ क्या है, तो direct tax to G D P ratio ये है क्या, ये भी आपको बताऊंगा, बट पहले ये देख लो कि न्यूज़ क्या है। ये एक फिफ्टीन ईयर हाई हुआ है six point one one percent से, हम कहेंगे पंद्रह साल में ये हाई होते हुए आपको दिख रहा है financial year twenty twenty two twenty three में। और यहाँ पे जो डेटा रिलीज किया है C B D T, that is Central Board of Direct Taxes ने, इसी के चलते हमें ये पता चलता है ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम करता है। तो टैक्स जीडीपी रेशियो होता क्या है? सबसे पहले जो टैक्स जीडीपी रेशियो होता है ये एक मेजरमेंट होता है कि कितना टैक्स कलेक्ट किया जाता है इंडिया के जीडीपी के को लेके, इनका रेशियो निकाला जाता है। पहले तो हम रेशियो निकालेंगे कितना टैक्स कलेक्ट हो रहा है, फिर हम देखेंगे इंडिया की जीडीपी कितना है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोड्यूस कितना है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोड्यूस यानी इंडिया कितनी चीज़ें प्रोड्यूस कर रहा है, कितने रुपए की चीज़ें प्रोड्यूस कर रहा है और कितना टैक्स ले रहा है, उन दोनों का रेशियो निकाला जाएगा। तो ये आपको रेशियो पता चलेगा। It reflects the share of taxes, है ना। ओवरऑल जो हम आउटपुट जनरेट कर रहे हैं देश में, उसमें टैक्सेस का कितना बड़ा एक तरह से हम कहेंगे शेयर है। यानी फॉर एग्जांपल मैं एक लाख अगर देश में हमारे हमारा देश कमा रहा है तो एक लाख में कितना टैक्स का शेयर है, यानी दस हजार है, बीस हजार है, कितना है, ये उससे पता चलता है। तो टैक्स जीडीपी रेशियो जो होता है उससे पता चलता है कि how well government controls economic resources. तो इकोनॉमिक रिसोर्सेज को इंडिया कितने अच्छे से कंट्रोल कर रही है इससे दिखता है। तो हम कहेंगे टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो होता है वो size of countries tax revenue जो होता है उसे भी देखता है, यानी जीडीपी में जो गवर्नमेंट कमा रही है वो प्रोडक्ट से ज़्यादा कमा रही है या टैक्स से ज़्यादा कमा रही है, ये भी हमें पता चलता है। तो higher tax to G D tax to G D P ratio यानी हम कहेंगे बेटर कंट्रीज फाइनेंशियल पोजीशन, तो इंडिया की पोजीशन काफ़ी अच्छी है, ये आपको देखने मिलेगा। तो direct tax to G D P ratio जो होता है ये रेशियो होता है डायरेक्ट टैक्स जो कलेक्ट किए गए, डायरेक्ट टैक्स यानी जो लोगों से डायरेक्टली कलेक्ट करते हैं, इसका एक एग्जाम्पल है इनकम टैक्स जो लोगों से गवर्नमेंट डायरेक्टली कलेक्ट करती है। तो डायरेक्ट टैक्स जो होती है ये जैसे टैक्स पेयर के इनकम पे लगाया जाता है, जो भी प्रॉफिट वो कमाएगा उस पर लगाया जाता है, जो भी रेवेन्यू उससे कलेक्ट कर रही है गवर्नमेंट वो होता है। तो इस तरह से चीज़ें होती है जो आपको किसी और को नहीं देना है। डायरेक्ट टैक्स यानी जो डायरेक्टली किसको जाता है, वे एक सिटीजन से जो जाता है सीधा गवर्नमेंट को, यानी हम ऐसा कहेंगे हम शॉप वाले को नहीं दे रहे और फिर शॉप गवर्नमेंट को दे रहा है, ऐसा नहीं है। जैसे मैंने पेन खरीदा, पेन पे मैंने जो टैक्स था शॉपकीपर को दिया और शॉपकीपर ने कहीं पे पे किया, that is indirect tax. But जो डायरेक्टली जैसे इनकम टैक्स में गवर्नमेंट को देता है उसे डायरेक्ट टैक्सेस कहा जाता है। तो हम कहेंगे कि अब ये डायरेक्ट टैक्स जो होता है ये बढ़ते हुए दिख रहा है, इसका इम्प्लीकेशन क्या है? तो हम कहेंगे कि अगर ये बढ़ते हुए आपको दिख रहा है तो स्टेट जो होता है वो स्पेंड कर सकता है। अभी ये जो ज़्यादा का पैसा आ रहा है वो नेशनल सिक्योरिटी पे, लोगों के वेलफेयर पे, लोगों के गुड्स के लिए ये किया जा सकता है।
बोरोविंग जो होती है ये कम की जा सकती है क्योंकि हमारा देश ही अच्छी कमाई कर रहा है तो अभी हमें कहीं पे कुछ मांगना नहीं पड़ेगा। और फिस्कल डेफिसिट भी रिड्यूस हो जाता है। फिस्कल डेफिसिट वही कहेंगे कि हम ज़्यादा कमा रहे थे और उससे भी ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे थे, यानी अगर हमारा इनकम कम है एक्सपेंडिचर पे तो ये हो जाता है डेफिसिट, और अगर हमारी इनकम ज़्यादा एक्सपेंडिचर से यानी खर्चे से तो वो हो जाता है सरप्लस। तो ये जो डेफिसिट है ना, इनकम कम और खर्चा ज़्यादा, ये चीज़ें भी यहाँ कम की जा सकती है, रिड्यूस की जा सकती है। और अच्छे टैक्स कलेक्शन अगर हो रहे हैं तो गवर्नमेंट की कैपेसिटी बढ़ सकती है, गवर्नमेंट खर्चा कर सकती है वेलफेयर स्कीम पे, लोगों के कल्याण के लिए खर्चे किए जा सकते हैं और हमें डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा इनडायरेक्ट टैक्सेस पे, यानी चीज़ों के रेट्स नहीं बढ़ेंगे। डायरेक्ट टैक्स ऑलरेडी उससे अच्छा पैसा मिल रहा है तो हमें किसी प्रोडक्ट के रेट बढ़ाना नहीं पड़ेगा, यानी टैक्सेस नहीं बढ़ेंगे उसके ऊपर, तो इनडायरेक्ट टैक्सेस नहीं बढ़ेंगे। और हम कहेंगे कि एक सोशल इनइक्वालिटी भी इससे कम हो सकती है। सोशल इनइक्वालिटी कैसी होती है? जो ज़्यादा कमाता है और कोई बहुत कम कमाता है उसे कहते हैं इनइक्वालिटी। बट जो ज़्यादा कमा रहा अगर वो पैसे ज़्यादा दे रहा है गवर्नमेंट को तो इनइक्वालिटी कम हो सकती है। तो हम कहेंगे कि जो ज़्यादा कमा रहा है वो ज़्यादा देगा, जो कम कमा रहा है वो कम देगा गवर्नमेंट को, तो ऐसी इनइक्वालिटी कम होगी और इक्वल हम कहीं ना कहीं कुछ टाइम में दिखने लगेंगे। इसका सिग्निफिकेंस क्या है, इसका हम कहेंगे कि फ़ायदा क्या है, तो हम टैक्स जी डी पी रेशियो जो होता है ये इकोनॉमिक हेल्थ दिखा रहा है, यानी हम कहेंगे कि हमारी इकोनॉमी कितने अच्छे से चल रही है ये दिखा रहा है, और एफिशिएंसी दिखा रहा है टैक्स कलेक्शन में कि कितने अच्छे से टैक्स कलेक्ट किए जा रहे हैं, और हम कहेंगे टैक्स का बेस भी कितने अच्छे से रखा है गवर्नमेंट ने ये भी दिख रहा है। तो एक फिस्कल एनवायरनमेंट बन रहा है, एक फाइनेंशियली हमारा देश जो है ये स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो इस तरह से ये direct tax G D P ratio जो है ये न्यूज़ में रहा और इसका जो सोर्स था ये था the Indian express. सो अब बारी है आज के एम सी क्यूज को सॉल्व करने की। तो सबसे पहले हम ये देख ले कि पहला क्वेश्चन क्या है। पहला जो क्वेश्चन है उसमें आपको एक तरफ दिए एक तरफ दिए स्पीसीज, दूसरे तरफ दिए आई you C N status. आपको करेक्ट पेयर्स इसमें ढूंढने हैं। स्पीसी का नाम है Nicobar white tailed shrew, I U C N status है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। दूसरा स्पीसी दिया है फॉरेस्ट आउलेट, इसका आई you C N status है लीस्ट कंसर्न। तीसरा दिया है गंगेश शार्क, इसका आई you C N status है वल्नरेबल। इसमें से कितने पेयर्स करेक्ट है आपको बताने हैं, only one, only two, all three या फिर नन। जो भी सही आपको ऑप्शन लगता है, जो भी सही जवाब लगता है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। इसके सही आंसर आपको नेक्स्ट करंट अफेयर के वीडियो में मिल जाएंगे। दूसरा जो क्वेश्चन हमें देखने मिल रहा है वो उसमें दो स्टेटमेंट्स दिए हैं। पहला स्टेटमेंट है tax to G D P ratio जो होता है वो मेजर करता है size of a country's tax revenue, इसको जी डी पी के साथ कंपेयर करके। दूसरा होता है स्टेटमेंट टू जो दिया है वो है लोअर टैक्स जी डी पी ratio यानी बेटर कंट्री की फाइनेंशियल पोजीशन। इसमें आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला आपको ऑप्शन बता रहा है कि स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों करेक्ट है और स्टेटमेंट वन का सही एक्सप्लेनेशन स्टेटमेंट टू है। सेकंड ऑप्शन कहता है स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों करेक्ट है बट स्टेटमेंट टू जो है वो स्टेटमेंट वन का सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। तीसरा ऑप्शन कहता है स्टेटमेंट वन करेक्ट है बट स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट है, और चौथा कहता है स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है बट स्टेटमेंट टू करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो थर्ड क्वेश्चन, उसकी अगर बात करें तो आपको ये बता दूं कि यहाँ पे उन्होंने जो क्वेश्चन पूछा है भारत रत्न को लेके है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट ऑप्शन इसका है the award जो होता है इसको आप प्रीफिक्स करके यूज कर सकते हैं, यानी नाम के सामने यूज कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है S Radhakrishnan, C Rajagopalachari, C V Raman जो होते हैं वह फर्स्ट रिसिपेंट है भारत रत्न के, इनको नाइनटीन फिफ्टी फोर में ये दिया गया था। भारत रत्न जो होता है ये सिटीजन्स को, सिर्फ इंडिया के सिटीजन्स को ही दिया जाता है। इसमें से कितने ऑप्शंस करेक्ट है आपको बताना है। पहला है टू ओनली, दूसरा है one two and three only, तीसरा है थ्री ओनली और चौथा है वन एंड थ्री ओनली। तो इसके ऑप्शंस सही आंसर आपको जो लगते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलिएगा। अब बारी है छब्बीस जनवरी के current affairs के जो क्वेश्चन मैंने पूछे थे उसके आंसर जानने की। सो, जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उसका सही जवाब था ए, सेकंड क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका सही जवाब था सी और थर्ड क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका सही जवाब था ए। I hope आपके मोस्ट ऑफ the answers जो है वो करेक्ट निकल गए होंगे। सो, इस तरह से आज के हमारे करंट अफेयर रहे। सत्ताईस जनवरी दो हज़ार चौबीस के current affairs हमने यहाँ डिस्कस किया। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आप आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और आपके हाथ से कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो जो है वो छूट ना जाए। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे फेसबुक पेजेस को, shreyas badiye shreyas badiye इंटरप्रिटेशन ये मेरे फेसबुक पेजेस है। अगर आप मुझे कुछ डाउट पूछना चाहते हैं, आप मुझसे बात करना चाहते हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फॉलो करके shreyas badiye the peace lover ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो आप shreyas badiye at the rate Gmail dot com पे मुझे मेल भी कर सकते हैं। और मेरा एकेडमी जो है उसका भी इंस्टाग्राम पे पेज है, फेसबुक पे पेज है, उसे भी आप फॉलो करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। वहाँ भी आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल जाएंगे। सो मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो। Take care and have a very good day.